नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे AIIMS BSc nursing and paramedical के एडमिशन के से रिलेटेड आपकी जो रिक्वायर्ड documents है, कौन कौन से आपके documents की ज़रूरत रहेगी, किस टाइम पे आपको पड़ेगी, सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये क्लियर कर दूं कि जो आपके documents हैं वो आपको किस टाइम पे उनकी रिक्वायरमेंट रहेगी। तो दोस्तों, आप बेसिक रजिस्ट्रेशन और फाइनल रजिस्ट्रेशन की दो प्रोसेस होती है। तो जो बेसिक रजिस्ट्रेशन की जो फर्स्ट प्रोसेस होती है उसमें केवल आपको तीन आपके जो डॉक्यूमेंट है, आपके सिग्नेचर, आपकी फ़ोटो और आपका थंब इम्प्रेशन, केवल इन तीन की ही आवश्यकता रहती है। इसका जो सही रेजुलेशन होना चाहिए, इसकी साइज़ बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, केवल बेसिक रजिस्ट्रेशन में इनकी ज़रूरत होती है। फाइनल रजिस्ट्रेशन में दोस्तों आपको कोई भी डॉक्यूमेंट की आवश्यकता नहीं रहती। आपको फाइनल जो रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस होती है उसमें केवल आपको डिटेल्स अपडेट करनी होती है और उसी आप डिटेल्स के बेसिस पे ही आपका एडमिट कार्ड आता है और उसी के बेसिस पे ही आपका रिजल्ट आएगा, मेरिट आपकी तय होगी और उसी बेसिस पे ही आपका एडमिशन होगा। अब आपके डॉक्यूमेंट की जो रिक्वायरमेंट है वो आपको एडमिशन के टाइम पे जब आपको सीट अलॉट हो जाती है, कॉलेज अलॉटमेंट आप लेटर आपके पास में आ जाता है, तो आप कॉलेज में जाते हो रिपोर्टिंग के लिए, तो उस टाइम पे आपको अपने डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है। तो कुल मिला के है कि आपको काउंसलिंग के टाइम पे आपको अपने documents की ज़रूरत पड़ेगी और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की पड़ेगी तो वो जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो जिन स्टूडेंट ने अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रखा है, तो काफ़ी सारे बच्चों की इस तरह के कमेंट आते हैं कि सर हमने एप्लीकेशन फॉर्म पहले फिल कर दिया है, क्या हम अब इसको रिमूव करके हमारा रिफंड ले सकते हैं? किसी भी स्टूडेंट ने अगर एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रखा है तो उसका जो आपने फ़ीस सबमिट की है वो नॉन रिफंडेबल है, उसका फ़ीस आपको वापस नहीं मिलेगा। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उसके साथ में एक सेट आपको जो ये सारे डॉक्यूमेंट बताऊंगा वो आपको सेल्फ अटेस्टेड खुद के सिग्नेचर के साथ में एक एक सेट आपको वो भी साथ लेके जाना है। ओरिजिनल तो आपको साथ में लेके जाना ही है और साथ में उनकी एक एक फोटोकॉपी। सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड, आपका AIIMS Bsc nursing या पैरामेडिकल का जो एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा वो एडमिट कार्ड आपको अपने साथ में रखना है, ओरिजिनल और उसका फोटोकॉपी। नेक्स्ट आपका मैट्रिकुलेशन या high school higher secondary certificate, तो आपको अपनी जो टेंथ की मार्कशीट है वो आपको साथ में रखनी है। अब टेंथ की और ट्वेल्थ की मार्कशीट दोनों आपको आप, आपके साथ में रखनी है, ओरिजिनल और फोटोकॉपी। तो देखो, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों अलग-अलग होते हैं। मार्कशीट अलग होती है और आपका जो सर्टिफिकेट होता है वो अलग होता है, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो मैट्रिकुलेशन का आपका सर्टिफिकेट है, साथ ही आपको जो मार्कशीट है वो भी आपको अलग मेंशन मिलेगी। तो अभी क्या होता था, इससे पहले स्टेट बोर्ड के द्वारा आपकी अलग अलग ये मार्कशीट और सर्टिफिकेट दिया जाता है, लेकिन अभी कुछ एक स्टेट में इनको कंबाइंड करके ही दिया जाने लगा है। तो आप अपनी मार्कशीट और सर्टिफिकेट अगर एक में ही है, आपकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट अगर एक में ही है तो आपको अलग अलग लाने की ज़रूरत नहीं है, उनसे ही आपका एक से ही आपका काम हो जाएगा। तो आप चेक कर लीजिए कि आपकी मार्कशीट और सर्टिफिकेट एक ही में ही है या अलग अलग है। लेकिन कुछ एक स्टेट में मार्कशीट अलग दी जाती है, सर्टिफिकेट अलग दिया जाता है, तो उनको ये अलग अलग मेंशन किया जाता है। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे आपकी matric, high school, higher secondary certificate, certificate issue by board university showing the date of birth of the applicant. तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी टेंथ की मार्कशीट में जो मेंशन है वही सेम आपके एप्लीकेशन फॉर्म में मेंशन होनी चाहिए, कुछ भी मिस्टेक आपको नहीं करनी है एप्लीकेशन फॉर्म में। नेक्स्ट आता है आपका यहाँ पे डिग्री या प्रोविजनल पासिंग सर्टिफिकेट। ये आपके एमएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग उनके लिए, या कोई भी डिप्लोमा अगर कर रखा है तो उनके लिए। Detail marksheet of the qualifying examination showing the mark secured by the applicant. तो वही मैंने आपको बताया, डिटेल मार्कशीट आपकी जो क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन आपका टेन प्लस टू, तो उसकी जो मार्कशीट है वो आपको साथ में लेके जानी है। माइग्रेशन सर्टिफिकेट, तो आपका जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है ये आपको स्कूल से आपको मिल जाएगा। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, तो no objection certificate NOC certificate उनके लिए है जो अगर कहीं जॉब कर रहे हैं, चाहे गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो या स्टेट गवर्नमेंट या पब्लिक अंडरटेकिंग के जो भी कंपनीज हो उनमें, तो उनका एनओसी आपके लिए ज़रूरी है। फिजिकल डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, तो अगर कोई फिजिकल हैंडीकैप है तो उनको फिजिकली हैंडीकैप सर्टिफिकेट है वो भी आपको साथ में लेना होगा। Submission of caste certificate by S C S T O B C non creamy layer E W S candidate, तो जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो केवल इन कैटेगरी के, जनरल वाले काफ़ी सर पूछते हैं कि सर मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, क्या मुझे भी सर्टिफिकेट की ज़रूरत है? तो जनरल वालों को किसी भी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती, वो अनरिजर्व कैटेगरी में होते हैं, उन्हें कोई भी रिजर्वेशन नहीं मिलता। रिजर्वेशन का फ़ायदा उठाने के लिए आपको रिजर्वेशन सर्टिफिकेट बनाना होता है, और वो S C S T O B C N C L non creamy layer और ई डब्ल्यू एस जनरल में अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस के सर्टिफिकेट की आपको ज़रूरत रहेगी, और ये आपको सेंटर का बनवाना होगा, ना कि स्टेट का। स्टेट का आपका वैलिड नहीं रहेगा। तो दोस्तों ये आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको एडमिशन के टाइम पे इनकी ज़रूरत रहेगी। बाकी अगर कोई भी अपडेट आती है, कोई भी चेंजेस होके आएगा AIIMS की तरफ से, तो उसकी जानकारी हमारे चैनल पे वीडियो माध्यम से प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो आपके आई होप जो भी डाउट थे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वो सारे आपके क्लियर हो गए होंगे। और बाकी अपडेट है वो आपको आपका जो अलॉटमेंट लेटर आएगा, चाहे बीएससी पैरामेडिकल का हो या बीएससी नर्सिंग के लिए, तो उसके अलॉटमेंट लेटर में आपको क्लियरली सारी चीज़ें मेंशन रहेगी। लेकिन आपके जो सर्टिफिकेट हैं, जो डॉक्यूमेंट हैं, ये आपके मेन डॉक्यूमेंट है जो आपको पहले ही तैयार रखने होंगे, जिससे कि आपको बाद में किसी भी तरह की कोई असुविधा नहीं हो। वीडियो पसंद है दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और आपके पास में जो इतना कम समय बचा है इसमें लाखों की संख्या में एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे, तो सिलेक्शन वही स्टूडेंट ले पाएगा जो अलग हट के अपनी प्रिपरेशन करेगा और स्मार्टनेस के साथ में स्टडी पर फोकस करेगा। वही इन फिफ्टी डेज में जो आपका एग्ज़ाम है उससे अभी तक की अगर आपका जो फिफ्टी डेज का समय है इस फिफ्टी डेज में आपको स्मार्टनेस के साथ में स्टडी करनी होगी। तो इसके लिए दोस्तों आप मॉक टेस्ट ज़रूर अवेल करें, उसके बेसिस पे आपको अपनी जो स्ट्रेंथ है वीकनेस वो समझ सकते हैं, साथ ही आपका क्वेश्चन पेपर किस तरीके का आएगा वो भी आप समझ सकते हैं। मॉक टेस्ट पेपर जो मेरे द्वारा अवेलेबल करवाया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से, वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा और मोस्ट प्रोबेबली उसमें से आपके टेन टू फिफ्टीन और हो सकता है कि आपके ज़्यादा भी क्वेश्चन एज इट इज़ उस मॉक टेस्ट पेपर में से भी आपको देखने को मिले। तो ये आपके लिए काफ़ी यूजफुल है, ये ज़रूर अवेल करें। तो दोस्तों अवेल करने का बिल्कुल सिंपल सा इसका प्रोसेस है। आपको ये complete syllabus based ten test paper आपको इसमें मिलेंगे और इसको अवेल करने के लिए इसी तरीके से आपको अदर सब्जेक्ट के जो अदर स्टडी मटेरियल है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया गया, जैसे आपकी जीके की बुक हो या आपकी ऑब्जेक्टिव e-BOOK हो या आपके क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए या आपकी सब्जेक्टिव e-BOOK हो जो आपके कंसेप्चुअल बेस्ड है, या आप व्यू स्टोर पे जाके सारे स्टडी मटेरियल आप अवेल कर सकते हैं। कोई भी डाउट कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। सभी की प्रोसेस सेम सी है। बाय नाउ पे क्लिक करना है, जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे आपको इस तरीके से इंटरफेस आएगा। इसमें अपना नाम, एक्टिव ईमेल आईडी, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। अब पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से फाइल डाउनलोड करनी है। उस फाइल में आपको सारे मॉक टेस्ट पेपर के लिंक मिलेंगे और उनमें से जिसको भी आपको मॉक टेस्ट देना है उस कॉपी करना है लिंक को और अपने ब्राउजर में पेस्ट कर देना, आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में फाइल डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, जो ईमेल आईडी दी है यहाँ पे एक मेल जाएगा, वहाँ पे से भी आप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरीके से जो अदर स्टडी मटेरियल है वो भी आप अवेल कर सकते हैं। और जैसे आपकी ऑब्जेक्टिव ही जीके की English या हिंदी में या पी वाई क्यू, सारा स्टडी मटेरियल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के माध्यम से प्रोवाइड करवा रखा है। I hope video आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।